हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज सुबह की क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं और बिल्कुल अंतिम आपकी दो क्लासेस बची हैं, एक आज की और आज शाम की, कल की, कल शाम की। इतनी ही क्लासेस आपके यूपी टेट 2020 यानी कि 8 जनवरी के लिए बची हैं। इन क्लासेस में आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सभी टॉपिक कवर करा रहे हैं। जैसा कि आपको मैंने कल ही बता दिया था कि आज की क्लास में आपको मिलेंगे हिंदी की महामैराथन क्लास के अंतर्गत रचनाएँ, हिंदी साहित्य के अंतर्गत टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस। ये पूरे आपके सौ क्वेश्चन में से पचास क्वेश्चन आपके बहुविकल्पी दिए गए हैं, सीधे सीधे क्वेश्चन आंसर, और पचास आपके वन लाइनर पॉइंट्स दिए गए हैं। ये सभी क्वेश्चंस को अच्छे से देखिएगा, बताइएगा कितने क्वेश्चन आपके सही हुए और एक एक क्वेश्चन को याद जरूर कर लीजिएगा। निश्चित मानिए आपके क्वेश्चन यहीं से पूछ दिए जाएंगे। और हिंदी साहित्य की अन्य क्लासेस के लिंक नीचे दिए गए हैं, सभी रचनाएं आपको पढ़ा चुके हैं, उनको भी जरूर देखिएगा। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, कल की संस्कृत की क्लास आई थी साहित्य की, उसको भी जरूर देख लीजिएगा। चलिए अब देखते हैं पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया, उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का प्रचार किसकी प्रेरणा से हुआ था? उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन जो फैला था, प्रारंभ हुआ था, ये इसकी, ये किसकी प्रेरणा से प्रारंभ हुआ था? तो इसका आपका दोस्तों सी नंबर ऑप्शन है, वैष्णवाचार्य जी के आस-, के प्रचार से या इनकी प्रेरणा से ये आंदोलन प्रारंभ हुआ था। अगला सेकंड नंबर क्वेश्चन, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ से आपके स्टार्ट होते हैं, जल्दी से देखिएगा क्या दिया गया। गागर में सागर भरने का कार्य किस कवि ने किया है? रसखान, बिहारी, सूरदास या फिर घनानंद? तो दोस्तों गागर में सागर भरने वाले का बिल्कुल भी कोई कंफ्यूजन नहीं है, कोई भी ये मत कहना कि ये वाला गलत है, ये गलत है। हंड्रेड परसेंट जो आपका सही है बी नंबर ऑप्शन है, बिहारी जी। इनके दोहे जो होते हैं, इनके दोहे आप लोग खुद पढ़कर देखिएगा, आपको पता लग जाएगा। गागर में सागर भरने वाले होते हैं, यानी कि कम शब्दों में ज़्यादा बात कहने वाले होते हैं। तो इसका हंड्रेड परसेंट आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला थर्ड नंबर क्वेश्चन है, ज्ञान मार्गी और प्रेम मार्गी काव्य धाराएं किसके अंतर्गत आती हैं? ज्ञान मार्गी, प्रेम मार्गी, आपको प्रेम धारा काव्य की धाराएं पढ़ाई गई थी, ये निर्गुण सगुण किसके अंतर्गत आती हैं? तो देखिए दोस्तों सगुण के अंतर्गत आपको मैंने बताई थी रामाश्रयी, कृष्णाश्रयी। अब बची कौन सी आपकी? ज्ञान मार्गी शाखाएं। तो इसका आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, निर्गुण भक्ति शाखा के अंतर्गत आती हैं। अगला फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, मैथिली शरण गुप्त की पहली उल्लेखनीय रचना जिसका नाम क्या था? हेमंत नाम था, किस भाषा में रची गई? मैथिली शरण गुप्त की पहली उल्लेखनीय रचना थी जिसका नाम हेमंत था, ये कौन सी भाषा में? हिंदी, खड़ी बोली, ब्रज या इनमें से कोई नहीं। फोर्थ नंबर क्वेश्चन और इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, खड़ी बोली में लिखी गई रचना थी। फाइव नंबर क्वेश्चन है, कविता करके तुलसी न लसे कुल कविता लसीपा तुलसी की कला, यह पंक्ति किस कवि की है? हरिऔध की, मैथिली शरण गुप्त की, निराला की या फिर आंचल की? जल्दी से बताइएगा। फाइव नंबर क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण नया क्वेश्चन है। तो इसका आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जल्दी से देखिए, A number option Ayodhya Singh Upadhyay Hariaudh ji की ये पंक्तियाँ हैं, याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन पर। नामवर सिंह ने अधिकांश क्या लिखा है? नामवर सिंह जो है मुख्य रूप से समालोचक के रूप में जाने जाते हैं। इन्होंने मुख्य रूप से जो लिखा है वो कौन, किस प्रकार की विधा लिखी? आलोचना, कहानी, कविता या फिर संस्मरण। तो इन्हें मुख्य रूप से आलोचना या फिर समालोचना के लिए जाना जाता है। ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। बढ़ते आगे नाइन नंबर क्वेश्चन पर। महाभोज रचना की प्रधान समस्या को उजागर करने वाला विकल्प को चुनिए। महाभोज रचना है, सबसे पहले तो आपको मालूम होना चाहिए किसकी रचना है। तो दोस्तों ये मनु भंडारी की रचना है। किसकी रचना? मनु भंडारी की रचना है और रचना का नाम है महाभोज। और इसके अंतर्गत कौन सी समस्या को मुख्य रूप से दर्शाया गया? तो ये राजनीतिक समस्याओं पर आधारित रचना है। डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, जल्दी से एक एक क्वेश्चन को देखते रहिए, समझते रहिए। एट्थ नंबर क्वेश्चन सामने आपके आ गया, वापसी किस विधा में रचित है? वापसी एक रचना है, ये भी किस विधा में रचित है, लेकिन इसके पहले आपको पता होना चाहिए रचना है किसकी। तो दोस्तों वापसी रचना है आपकी उषा प्रियंवदा की। उषा प्रियंवदा की रचना का नाम है वापसी, याद कर लीजिएगा, छोड़ना नहीं है आपको। तो और ये किस विधा की रचना, चारों ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं और इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। वापसी जो एक कहानी है, कहानी पर आधारित है, जो कि उषा प्रियंवदा जी की रचना है। आगे बढ़ते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन पर। कवि भूषण को भूषण की उपाधि किसने दी थी? कवि भूषण जो है इनको भूषण की उपाधि किसने दी थी? छत्रपति शिवाजी ने, महाराज रुद्रदेव ने, महाराज जयसिंह ने या फिर महाराजा वीर सिंह ने? नाइन नंबर क्वेश्चन और इसका आपका देखिए बी नंबर ऑप्शन, महाराज रुद्रदेव ने भूषण की उपाधि दी थी, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं टेन नंबर क्वेश्चन पर। बिहारी लाल किस राजा के दरबारी कवि थे? जय सिंह के, भाव सिंह के, राजा प्रताप सिंह के या फिर वीर सिंह के? टेन नंबर क्वेश्चन है और इसका आपका देखिए ए नंबर ऑप्शन, जयपुर के राजा जय सिंह के दरबारी कवि थे बिहारी जी, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन पर। तोड़ती पत्थर कैसी कविता है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार पूछे जाने के चांसेस हैं, लेकिन इसके पहले आपको मालूम होना चाहिए तोड़ती पत्थर रचना जो है इसके रचनाकार कौन है। तो इसके रचनाकार हैं दोस्तों सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है तोड़ती पत्थर, यही वाला आंसर आपका सही हो जाएगा, निराला जी की रचना है। अब ये किस प्रकार की कविता, उपदेशात्मक, व्यंग्यपरक, आदर्शवादी या फिर यथार्थवादी? तो इलेवन नंबर क्वेश्चन का आपका डी ऑप्शन यथार्थवादी कविता के रूप में इसे जाना जाता, तोड़ती पत्थर, याद रखिएगा निराला जी की रचना है। आगे बढ़ते हैं ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन पर, मिट्टी की बारात किसकी रचना है, किसकी कृति है? तो इसमें दोस्तों थोड़ा सा आपको संशोधन करना है, देख लीजिएगा। इसमें आपके चारों ऑप्शन जो दिए गए गलत दिए गए हैं और जो आपका सही ऑप्शन दिया गया है वो शिवमंगल सिंह सुमन, इनकी रचना का नाम है मिट्टी की बारात, इसलिए याद कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आपका आंसर हो जाएगा सुमन, मिट्टी की बारात रचना का नाम है और रचनाकार का नाम है सुमन। आगे बढ़ते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन पर, घृणा अनादर तिरस्कार यह मेरी करुण कहानी, देखो सुनो कृष्ण क्या कहता है इन आंखों का पानी, उक्त पंक्तियों महाभारत के किस चरित्र के लिए कही गई है? जो पंक्तियां कही गई किस चरित्र के लिए कही गई हैं, जल्दी से बताइएगा। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है और इसका आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाए। इसका आपका देखिए तो दोस्तों ये पंक्तियां कही गई हैं डी नंबर ऑप्शन कर्ण के लिए, किस चरित्र के लिए कही गई यही पूछा गया था। आगे बढ़ते हैं अगले फोर्टीन नंबर क्वेश्चन पर, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, यह पंक्तियां किसकी हैं? सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, निराला, दिनकर, सुमन या फिर बच्चन, जल्दी से बताइएगा। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है और इसका आपका B number option Ramdhari Singh Dinkar ji की रचना है। मुख्य रूप से क्रांतिकारी कवियों में इनका नाम लिया जाता, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पर, अवला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में पानी, ये पंक्ति मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साकेत, आंसू, यशोधरा या फिर कामायनी, ये पंक्ति किसमें से ली गई है? तो दोस्तों फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है और इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। कौन सा सी नंबर ऑप्शन दिया गया? रचना का नाम है यशोधरा और जब इसके रचनाकार की बात हम लोग करेंगे तो इनका नाम है मैथिली शरण गुप्त जी। इन, इनकी रचना यशोधरा, जिसके अंतर्गत कुछ पॉइंट बताए गए ऊपर लिखे गए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए जल्दी से, बाल कृष्ण भट्ट को हिंदी का एडिशन किसने कहा था? सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, बाल भट्ट कृष्ण भट्ट को हिंदी का एडिशन किसने कहा था? तो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी आगे बढ़ते हैं। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा था। आगे बढ़ते हैं सेवनटीन नंबर क्वेश्चन पर, फणीश्वर नाथ रेणु से संबद्ध सही प्रदेश का नाम बताइए, किस प्रदेश से संबंधित है? उत्तरांचल, उत्तराखंड, महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश या फिर बिहार। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन और इसका आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, ये बिहार से संबंधित हैं। आगे बढ़ते हैं एट्टीन नंबर क्वेश्चन पर, काशी नागरी प्रचारिणी सभा का स्थापना वर्ष कौन सा है? तो दोस्तों इसका स्थापना वर्ष क्या, उन्नीस सौ दो, अट्ठाईस, अठारह सौ तिरानवे या फिर अट्ठासी। एट्टीन नंबर क्वेश्चन है और इसका आपका सी नंबर ऑप्शन अठारह सौ तिरानवे जो आपका दिया गया है, ये काशी नागरी प्रचारिणी सभा का स्थापना वर्ष है और इसकी स्थापना कहाँ पर हुई थी दोस्तों याद कर लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। वाराणसी की प्रमुख संस्था है और इसकी पत्रिकाएं आती थीं, इसका आपका वाराणसी आंसर हो जाएगा। अठारह सौ तिरानवे में ये बनाया गया था, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं नाइनटीन नंबर क्वेश्चन पर, उग्र किसका उपनाम है? तो दोस्तों आपको बताया था बेचन लाल शर्मा, इनके उपनाम क्या है? इनका उपनाम है उग्र, याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन पर, आधुनिक कहानी का मुख्य उद्देश्य क्या है? आधुनिक समय की जो कहानियां आई आधुनिक काल के अंतर्गत या वर्तमान समय की कहानियां जो आई थी, ये आपके किस मुख्य उद्देश्य पर आधारित हैं? ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, इसका आपका बी नंबर ऑप्शन, जीवन की आर्थिक अभिव्यक्ति पर आधारित आधुनिक काल की मुख्य रचनाएं हैं, इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन पर, साधारणीकरण शब्द के आविष्कारक कर्ता कौन है? साधारणीकरण शब्द के आविष्कार जल्दी से बताएगा, इसका आपका सी नंबर ऑप्शन है भट्ट नायक साधारणीकरण शब्द के आविष्कारक माने जाते हैं। आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन पर, जल्दी से देखिएगा, हिंदी साहित्य की सबसे अधिक लोकप्रिय विधा किसे माना जाता है? हिंदी साहित्य के अंतर्गत सबसे पॉपुलर, सबसे फेवरेट जो आपकी विधा होती है वो इनमें से किसको माना गया? ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन, इसका आपका बी नंबर ऑप्शन, कहानी सबसे अधिक प्रसिद्ध विधाओं में से एक मानी जाती है। अगला ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, शेष कादम्बरी किसकी कृति है? शेष कादम्बरी रचना जो है बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आपको याद होगा, बहुत बार बता चुके हैं किसकी रचना है। तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन अलका सरावगी की रचना और मुख्य रूप से सोशल जो पॉलिटिक्स है इस पर आधारित रचना है, सोशल वर्क्स पर आधारित रचना अलका सरावगी की रचना है शेष कादम्बरी। अगला क्वेश्चन है, राग दरबारी किसकी कृति है? राग दरबारी कृति दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है, साहित्य अकेडमी पुरस्कार भी इस कृति के लिए दिया गया था। तो इसका आपका आंसर सही हो जाएगा A number option, Shrilal Shukla ji की रचना का नाम है राग दरबारी। आगे 25 नंबर क्वेश्चन है, फ्लैशबैक शैली का प्रयोग हिंदी साहित्य में सर्वप्रथम किसने किया था? फ्लैशबैक शैली यानी कि किसी बात को कहते कहते एकदम प्राचीन समय की बात को सोचने लगना या उसके विचारों में खो जाना, फ्लैशबैक शैली के अंतर्गत आता है। 25 नंबर क्वेश्चन और इसका आपका A number option Chandradhar Sharma Guleri बिल्कुल सही हो जाएगा। फ्लैशबैक शैली के प्रतिपादक का नाम क्या है? इनका नाम है चंद्रधर शर्मा गुलेरी, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं 26 नंबर क्वेश्चन पर, जल्दी से देखिए, तुरंत इस प्रकार से याद करते रहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
अगला क्वेश्चन दिया गया, तेल की पकौड़ियाँ किसकी कृति है? कृति का नाम है तेल की पकौड़ियाँ, किसके द्वारा रचित है? दुष्यंत कुमार, कन्हैयालाल कन्हैयालाल नंदन, प्रभाकर माचवे या फिर रघुवीर सहाय। तो दोस्तों तेल की पकौड़ियाँ जो कृति है ये मुख्य रूप से आपकी, इसका आपका C number option Prabhakar Machwe ji की कृति है, इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला 27 नंबर क्वेश्चन है, सर्वप्रथम अपनी आत्मकथा हिंदी में किसने लिखी? इनमें से कौन है जिन्होंने सबसे पहले अपनी आत्मकथा को हिंदी में लिखा था? तो 27 नंबर क्वेश्चन का आपका A number option doctor Rajendra Prasad ji ही वे व्यक्ति थे जिनकी आत्मकथा हिंदी में देखने को मिली। ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मैला आंचल किसका उपन्यास है? मुंशी प्रेमचंद्र, यशपाल जैनेन्द्र या फिर फणीश्वर नाथ रेणु। मैला आंचल उपन्यास का नाम है और ये मुख्य रूप से जिनके द्वारा रचित है उनका नाम है फणीश्वर नाथ रेणु, यानी कि 28 नंबर क्वेश्चन इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, फणीश्वर नाथ रेणु। आगे बढ़ते हैं 29 नंबर क्वेश्चन पर, हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी किसे माना जाता है? तो दोस्तों हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी की बात हो रही है जिसमें आपकी रानी केतकी कहानी, प्रेम सागर, इंदुमती और ईदगाह आ जाते हैं। तो दोस्तों इसका 29 नंबर क्वेश्चन का आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, इंदुमती। ये आपकी जो प्रथम कहानी मानी जाती है हिंदी साहित्य के अंतर्गत, वो आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अब अगले क्वेश्चन पर। थर्टी नंबर क्वेश्चन है, त्रिधारा किसकी कृति है? महादेवी वर्मा, चौहान, सुधा या फिर सूर्यवाला? जल्दी से बताइएगा थर्टी नंबर क्वेश्चन और इसका आपका B number option Subhadra Kumari Chauhan ji की रचना है त्रिधारा। याद कर लीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। प्रत्येक टॉपिक आपको क्लियर कराए दे रहे हैं ताकि आप लोग कम से कम समय में सब कुछ याद कर लें। आज शाम की जो क्लास आएगी आपकी पाँच बजे की क्लास, उसमें आज आपको प्रत्येक सब्जेक्ट का, यानी कि एक साथ तीन सब्जेक्ट, हिंदी, दूसरी आपकी है EVS और तीसरी आपकी चाइल्ड डेवलपमेंट, इन तीनों का रिवीजन एक साथ कराया जाएगा। इसलिए एक भी क्लास को मिस मत करिएगा। कुछ क्लासेस के लिंक नीचे दिए गए हैं, उनको भी जरूर देख लीजिए। कल सुबह आपकी संस्कृत साहित्य की महत्वपूर्ण क्लास आई थी, उसको आपने जरूर देख लिया होगा जो लोग संस्कृत लिए हों। अगला क्वेश्चन है, जिंदगी और जोक किसकी चर्चित कहानी है? कहानी का नाम है जिंदगी और जोक और इसके रचनाकार का नाम क्या हो जाएगा जल्दी से बताइएगा। तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन अमरकांत की कहानियों के अंतर्गत अमरकांत जी के द्वारा रचित है और ये जिंदगी और जोक रचना का नाम है। अगला क्वेश्चन है बत्तीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा निराला के ललित गीतों का संग्रह है? इनमें से कौन सा है जो निराला जी के ललित गीत जो हैं उन्होंने जो लिखे थे उनका संग्रह है? हुंकार गुंजन मांझी ना बजाओ वंशी गीतिका। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है और इसका आपका देखिए जल्दी से डी नंबर ऑप्शन गीतिका रचना जो है ये आपके इसके अंतर्गत आने वाली प्रमुख रचना है, याद कर लीजिएगा। अगला आपका क्वेश्चन 33 नंबर क्वेश्चन, हलवाहा किसकी रचना है? हलवाहा रचना का नाम है और ये किसके द्वारा रचित रचना है? तो इसका आपका 33 नंबर क्वेश्चन का आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। शेखर जोशी जी की रचना का नाम है हलवाहा।
आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अशोक के फूल, यह किसकी रचना है? जल्दी से बताइए, ये रचना किस विधा पर आधारित है? अशोक के फूल। चौंतीसवां क्वेश्चन है। उम्मीद करते हैं आपको क्लास पसंद आई होगी, प्रत्येक चीज़ आपकी क्लियर हो रही होगी। तो सबसे पहले रचनाकार की बात करें तो ये हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के द्वारा रचित रचना है और अब ये किस विधा पर आधारित है ये आप लोगों को बताना, तो इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, निबंध पर आधारित रचना है। अगला क्वेश्चन है, सूर साहित्य किसकी आलोचनात्मक कृति है? सूर साहित्य रचना जो है ये मुख्य रूप से किसके द्वारा रचित है और इसमें मुख्य रूप से आलोचनाएं देखने को मिलती हैं। 35 नंबर क्वेश्चन है और 35 नंबर क्वेश्चन का आपका A number option Hazari Prasad Dwivedi ji की रचना है, याद हो गया होगा आप लोगों को, ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 36 नंबर क्वेश्चन है, तीसरी कलम तीसरी कसम फिल्म किस कथाकार की क, क, घटना की कथा पर बनी है? रचना का नाम है तीसरी कलम कसम और ये इसके रचनाकार आपको बताना है। तो दोस्तों छत्तीसवां क्वेश्चन इसका आपका B number option Phanishwar Nath Renu ji की रचना है, बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन थर्टी सेवन नंबर, निम्न में से कौन सा भक्ति का कवि है? इनमें से कौन से कवि हैं जो कि भक्ति के कवि हैं? तो इसका आपका थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन का आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? देखिए तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन, ये आपके भक्ति काल के कवि नहीं है। अमीर खुसरो जी जो हैं ये आपके भक्ति काल के अंतर्गत आने वाले कवि नहीं हैं। अगला थर्टी एट नंबर क्वेश्चन सबको याद होगा, वाल्मीकि जी की एक कृति कौन सी है? आपको बहुत अच्छे से मालूम होगा, बी नंबर ऑप्शन है, रामायण जो है ये इनके द्वारा रचित, वाल्मीकि जी के द्वारा रचित एक प्रमुख कृति है, इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, विनय पत्रिका के रचनाकार कौन है? सभी लोगों को मालूम होगा विनय पत्रिका के रचनाकार कौन है, तो इसका आपका सीधे सीधे ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, गोस्वामी तुलसीदास जी के द्वारा रचित रचना है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वीराज रासो किसकी रचना है? ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आदिकाल के सर्वश्रेष्ठ कवियों में इनका नाम गिना जाता है, तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, चंद्रवरदाई जी की रचना का नाम है पृथ्वीराज रासो, याद कर लीजिएगा। अगला 41 नंबर क्वेश्चन है, जल्दी से बताइएगा, हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने कालखंडों में विभाजित किया गया है? तो ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे से मालूम होगा किसके अंतर्गत आ जाता है, तो ये आपके चार खंडों में विभाजित किया गया है, इसका आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। एक एक पॉइंट को याद करते रहिए, चार में विभाजित किया गया, याद कर लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, देखिए जल्दी से, अष्टछाप के सर्वश्रेष्ठ भक्त कवि कौन माने जाते हैं? 42 नंबर क्वेश्चन है, अष्ट, अष्टछाप के प्रमुख कवि। अष्टछाप आठ कवियों का संग्रह था जिसको सूरदास जी के गुरु वल्लभाचार्य जी ने तैयार किया था। अष्टछाप के कवि के रूप में जाने जाते हैं और इनमें सर्वश्रेष्ठ कवि जो थे उनका नाम है Surdas ji. B number option बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सिद्ध साहित्य से आशय है।
तो इसका आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाए? सिद्ध साहित्य जो होता है किससे संबंधित होता है? 43 नंबर क्वेश्चन। अभी आगे आपको One Liner क्वेश्चंस भी 50 मिलेंगे, इसलिए क्लास को एंड मत करिएगा, जल्दी से जल्दी आपके प्रत्येक टॉपिक को कवर कर रहे हैं। तो दोस्तों बौद्ध धर्म के आने वाले वज्रायन परंपरा के सिद्धाचार्यों द्वारा रचित साहित्य, एक बात मुख्य रूप से याद कर लीजिए, बौद्ध धर्म इससे संबंधित है, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपका 44 नंबर क्वेश्चन, देखिए जल्दी से, नाथ साहित्य किसकी कला की रचना है? नाथ साहित्य किस काल की रचना है? सॉरी दोस्तों, काल पूछा गया है। नाथ साहित्य जो मुख्य रूप से रचनाएं हैं ये किस काल की रचनाओं के अंतर्गत आती हैं? तो इसका आपका देखिए सी नंबर ऑप्शन, आदिकाल के अंतर्गत आने वाली महत्वपूर्ण रचना है, देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं पैंतालीसवें क्वेश्चन पर, आंचलिक रचनाएं किससे संबंधित हैं? आंचलिक रचनाएं जो होती हैं किससे संबंधित होती हैं? देखिए हमारे आसपास का वातावरण, हमारा जो क्षेत्र है उसको कह देते हैं हम लोग ग्राम आंचल, या इस प्रकार से बोल देते हैं। आंचल का मतलब क्या हो गया? जो हमारा क्षेत्र है, तो यानी कि किसी क्षेत्र विशेष जहाँ हम लोग निवास करते हैं, रहते हैं, वहाँ से संबंधित रचनाएं उन्हें आंचलिक रचनाओं के अंतर्गत रखा जाता है। तो इसका आपका देखिए जल्दी से ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, क्षेत्र विशेष। अगला क्वेश्चन है, देखिए जल्दी से फिफ्टी फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक। पिछली बार यही क्वेश्चन आपका सुपर टेट में पूछा गया था। इसके साथ ही साथ दोस्तों आपको पहले इस क्वेश्चन का आंसर देने, फिर बढ़ते हैं आगे कुछ अन्य जानकारी की ओर। 46 नंबर क्वेश्चन का आपका डी ऑप्शन गोरखनाथ जी, सभी लोगों को मालूम है। कहीं कहीं इनके गुरु का नाम दे दिया जाता है, वहाँ कंफ्यूजन हो जाता है, जैसा कि आपके शिक्षक भर्ती में हो गया था। अब आपको बता दें दोस्तों, जो लोग काफ़ी दिन से शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे थे उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। प्राइमरी में तो वैकेंसी नहीं है, लेकिन जो एडेड विद्यालय हैं, जूनियर हाई स्कूल वाले विद्यालय हैं, उनमें आपकी 4000 वैकेंसीज आई हैं। और सबसे बड़ी खुशखबरी है कि इसमें बीएड, बीटीसी, डीएलएड, डीएड सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी इससे रिलेटेड जानकारी होगी आपको 8 तारीख के बाद बिल्कुल प्रॉपर रूप से दे दी जाएगी और तभी आपकी क्लासेस भी इसी प्रकार से एकदम बेस्ट क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। अगर आपको करना तो एक बार कमेंट करके बताइएगा तुरंत अधिक से अधिक संख्या में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखिए जल्दी से, हिंदी साहित्य का सुव्यवस्थित इतिहास सर्वप्रथम किसने लिखा था? तो दोस्तों इसका आपका सीधे सीधे ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। सुव्यवस्थित इतिहासकार जो हैं वो कौन है? रामचंद्र शुक्ल जी। 48 नंबर क्वेश्चन है, रश्मि रथी का नायक कौन है? रश्मि रथी दिनकर जी की बहुत ही प्रमुख, बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है, जो कि पढ़ने में भी बहुत अच्छी, आप सभी लोगों में से कुछ लोगों ने जरूर पढ़ी होगी। तो इसके नायक की बात हो रही है, इसके नायक कौन है बताइए जल्दी से। तो ये कर्ण की बात होगी, यहाँ पर डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। पद्मावत में किस मुगल बादशाह का प्रसंग आया है, वो कौन है? पद्मावत रचना जो है ये आपकी जल्दी से बताइएगा। और इसके साथ ही साथ आपका आज का जो क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको अधिक से अधिक संख्या में कमेंट बॉक्स में देना, पद्मावत किसकी रचना है, अधिक से अधिक संख्या में कमेंट बॉक्स में अपने आंसर जरूर कमेंट करके बताइएगा कि क्या आपका सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये मुगल बादशाह का प्रसंग जो है ये औरंगजेब का प्रसंग है, इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है, सूफी काव्यधारा को प्रेमाश्रयी की संज्ञा किसने दी थी? सूफी काव्य धारा को दूसरा नाम दिया था प्रेमाश्रयी, दूसरा नाम, दूसरी तरफ एक शाखा थी ज्ञानाश्रयी। तो प्रेमाश्रयी में जो नाम दिया गया प्रेमाश्रयी, ये किसने नाम दिया था? 50 नंबर क्वेश्चन महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। याद कर लीजिए आज के आपके पूरे 50 क्वेश्चंस तो कंप्लीट हो गए, लेकिन दोस्तों क्लास यहाँ पर एंड नहीं होगी। जो क्वेश्चन पूछा उसका आंसर जरूर दे दें, क्लास पसंद आए तो लाइक कर दें। अब चलिए बढ़ते हैं आगे की कुछ महत्वपूर्ण जानकारी की ओर। देखिए जल्दी से आपके हिंदी साहित्य के one liner question, 50 one liner question है, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, जल्दी जल्दी एक नज़र आप लोग जरूर देखते रहिए, दो तीन अंक आपके यहाँ से पक्के हो सकते हैं। और दोस्तों शाम की क्लास को जरूर देखिएगा। हिंदी साहित्य के आरंभिक काल को आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने वीर गाथा काल का नाम दिया था, वीर गाथा काल के नाम से इन्होंने बताया था। चंद्रवरदाई वीर गाथा काल के सर्वश्रेष्ठ कवि माने जाते थे, जिनकी रचना क्या थी? पृथ्वीराज रासो। हिंदी के सर्वप्रथम प्रकाशित जो पत्रिका थी या कह सकते हैं पत्र था या कह सकते हैं समाचार पत्र टाइप का था, उसका नाम था उद्दंड मार्तंड। मुख्य रूप से पत्रिका याद रखिएगा, सर्वप्रथम जो पहली पत्रिका थी उसका नाम है। जयशंकर प्रसाद छायावाद के प्रवर्तक माने जाते हैं, माने क्या जाते हैं, यही इसके प्रवर्तक कवियों में से एक हैं। इसके चार स्तंभ और मैंने आपको बताए थे, पंत निराला, वर्मा और एक और हैं चार लोग जो प्रसाद, जयशंकर प्रसाद, ये चारों लोग आपके छायावाद के चार स्तंभ के रूप में जाने जाते हैं। अगला है प्रेमचंद जी का जो उपन्यास अधूरा रह गया था इनकी मृत्यु के कारण, उसका नाम है मंगल सूत्र। अबला जीवन है तुम्हारी यही कहानी है, यशोधरा से ली गई पंक्तियां अभी मैंने आपको बताई थी। और अगला क्वेश्चन है, रामधारी सिंह दिनकर को उर्वशी पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। कौन सी रचना पर? उर्वशी इनकी रचना थी रामधारी सिंह दिनकर जी की, जिसके लिए इनको भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार, जो कि एक तरीके से भारत का साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार होता है। अगला क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य के इतिहास के सर्वप्रथम लेखक गारसादा, गारसादा इनका नाम है, जो सर्वप्रथम लेखक हैं जिन्होंने हिंदी साहित्य पर विशेष बल दिया, उनका नाम था गारसादा। अगला क्वेश्चन है, मुझे तोड़ लेना वनमाली, ये पंक्तियां जो हैं किसके? माखनलाल चतुर्वेदी जी की पंक्तियां पूछी जा सकती हैं। आगे बढ़ते हैं, हिंदी के प्रथम गद्यकार का नाम क्या था? लल्लू लाल। प्रथम गद्यकार जो थे उनका नाम था लल्लू लाल। जल्दी से देखते रहिए, बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है।
भक्ति काल को स्वर्ण काल के नाम से भी जानते हैं। सूरदास जी के गुरु का नाम था वल्लभाचार्य, इन्होंने ही अष्ट छाप की खोज की थी, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदी का आदि कवि किसको कहा जाता है? स्वयंभू को हिंदी का आदि कवि कहा जाता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, रामचरितमानस की भाषा को ऐसी है? अवधि भाषा है, अवधि भाषा होती है रामचरितमानस जिस भाषा में लिखी गई है। अगला क्वेश्चन है, द्विवेदी युग का नामकरण महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के नाम पर हुआ है। अपभ्रंश के प्रथम कवि क्या थे? इनका नाम था स्वयंभू, जिन्हें आदि कवि के रूप में भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, हिंदी के प्रथम कवि, इनका नाम था सरहप्पा। हिंदी के जो प्रथम कवि हुए हैं इनका नाम है सरहप्पा, याद कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? पृथ्वीराज रासो। अभी हमने आपको बताया था सर्वश्रेष्ठ वीर गाथा काल या आदिकाल के जो कवि थे उनका नाम था चंद्रबरदाई, उनकी रचना का नाम है पृथ्वीराज रासो, जो कि एक महाकाव्य है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, प्रथम उपन्यास कौन सा है? तो दोस्तों परीक्षा गुरु एक उपन्यास है जो कि प्रथम उपन्यास माना जाता है हिंदी साहित्य के अंतर्गत। प्रेमचंद जी की प्रथम कहानी का नाम है पंच परमेश्वर, सभी लोगों ने पढ़ी होगी, सबको याद होगी जरूर। अगला क्वेश्चन है, प्रथम विश्व हिंदू सम्मेलन नागपुर में हुआ था, प्रथम विश्व हिंदू सम्मेलन। चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की ओर। तो हिंदी की प्रथम मौलिक कहानी जिसका नाम क्या है? इंदुमती। इंदुमती कहानी जो है जो ये आपकी हिंदी की कहानी और मुख्य रूप से एक मौलिक कहानी है। अगला क्वेश्चन है, कृष्ण भक्ति काव्य का सर्वश्रेष्ठ सबसे प्रसिद्ध कवि कौन है? सूरदास व तुलसी वह, इनकी रचना का नाम है सूरसागर। आगे राम भक्ति शाखा की ओर हम लोग बढ़ेंगे तो तुलसीदास जी, इनका रचना का, रचना का नाम है रामचरितमानस। ये कुछ महत्वपूर्ण रचनाएं और उनके जो मुख्य रूप से वो किस काल से संबंधित हैं ये आपको बता दिया। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो दोस्तों खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य जो उसका नाम है प्रिय प्रभास, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदी की प्रथम कविता क्या नाम है? जूही की कली, मुक्त छंद पर आधारित है, याद रखिएगा, मुक्त छंद पर आधारित कविता है। आगे बढ़ते हैं, पृथ्वी प्रेमचंद जी का प्रथम उपन्यास जिसका नाम था प्रेमा, क्या नाम था? प्रेमा। नागरी प्रचारिणी सभा भी मैंने आपको बताया था, इसका मुख्यालय काशी में और अठारह सौ तिरानवे में ये इसकी स्थापना हुई थी। संस्थापक कौन थे? श्याम सुंदर दास जी थे। अगला क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य इतिहास का, हिंदी साहित्य सम्मेलन का मुख्यालय कहाँ पर? प्रयागराज में स्थित है। हिंदी खड़ी बोली का अपभ्रंश है, क्या है? सूरसेनी। ये आपकी या सौरसेनी भी कहीं कहीं देखने को मिलता है, तो ये आपके हिंदी के अंतर्गत आने वाली अपभ्रंश की रचना है। अगला है ब्रज भाषा, जो ये पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आने वाली एक बोली है। अगला, भारत में सर्वप्रथम बोले जाने वाली भाषा हिंदी है। भारत को सर्व भाषा के वर्ग में वर्ग में रखा जा सकता है। राजभाषा हिंदी कैसी है? राजभाषा के रूप में जानी जाती, जो एक ऑफिशियल लैंग्वेज भी इसको कहते हैं। संस्कृत भाषा का अपभ्रंश क्या है? पाली है। मगही भाषा की उपभाषा है बिहारी। बुंदेली, ब्रज, कन्नौजी आपके पश्चिम भारत हिंदी के अंतर्गत आती हैं। आगे बढ़ते हैं, वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप खड़ी बोली है। वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप खड़ी बोली, जिसे पृथ्वीराज जिसे कि हम लोग कह सकते हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने प्रारंभ किया था। भारतेंदु युग के अंतर्गत पहली रचना जो थी आपकी पहली रचना थी खड़ी बोली पर आधारित। अगला क्वेश्चन है आपका, हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को लिया गया था। प्रथम भाग जो है जिसे राजभाषा का राजभाषा के अंतर्गत रखा गया है, उसके अध्यक्ष थे बीजे खरे। अगला क्वेश्चन है, आठवां विश्व हिंदू सम्मेलन न्यूयॉर्क में हुआ था। यह आपके सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सबसे इंपॉर्टेंट क्लास थी आपके हिंदी रचनाओं पर, हिंदी साहित्य पर। हंड्रेड क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। उम्मीद करते हैं आपको क्लास पसंद आई होगी। तो जल्दी से एक बार नीचे यहाँ पर आपको लाइक का बटन दिख रहा होगा, थंब का बटन दिख रहा होगा, उसे तुरंत प्रेस करिएगा। इसके बाद अधिक से अधिक संख्या में लाइक, कमेंट और और शेयर करते रहिएगा। मिलते हैं दोस्तों आज शाम की मिसलेनियस क्लास में, जिसमें आपके सभी महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर किए जाएंगे। तो जुड़े रहिए, पूरी अपनी तैयारी करते रहिए। All the best, thank you दोस्तों।